बहनोई ने अपने साली का एक युवक से 50,000 रुपे का लिखी दिया सौधा पिडिता ने बहनोई द्वाना सौधा करने के मामले की वरिस्ट पुलिस अदिक्षक कारयाले पहुँच करकी लिखित सिकाए पिडिता ने बताये कि मैं थाना बहेडी छेतर की रहनी वाली परवीन हूँ तथा शिकायत में बताये कि दीदार पट्टी थाना भोजीपुरा जीला बरिली ने पिडिता को शादी का जहासा देकर एक वेक्ती मुमिन पुत्र आमी निवासी ग्राम तुलसीपूर थाना भोजीपुरा बरिली को प्राक्ती को पचास हजार रुपए में बेच दिया जब पिडिता उसके घर रहने लगी तभी दो-चार दिन के बाद कुछ गुंडे किस्म के लोग को लेकर मुमिन घर आया और कहा कि परवीन तुमिन के साथ रात को सोजा प्राक्ती ने जब विरोध किया तब मौमिन ने कहा कि मैं तुझे पचास हजार रुपए में तेरे बहनोई से साप्री दे करके लाया हूँ और मुझे मेरे साथियों के साथ सोना पड़ेगा पेड़िता ने रात में ही जैसे तैसे भाग कर अपनी जद बचा कर अपने माय के आई फिर अपने बहनोई के खर मुझे खरीदने वाली बात करने गई तब ही पेड़िता ने बहनोई से अकेले पाकर पकड़ लिया और दुशकर गिया क्योंन और गलोगी माराज से उसको पिछा में जान विया है कि किसको में पिर्चाज कर दोगो तो किया की अपने गाकर वह है कि बहुत ने खरी तो नवहीं वहां से जान बिताकर गानी के और दो है है थाने में जिकात करी है अगले आज साफ से मिली आप तो क्या काश्म में ना चाहती है तुम कि और कि वर जड़ती है इता इन हो अब यह तुन लुद्ध का अधा रहा है